मनोज जोड़ेगा अभीरा के सामने हाथ, मनीषा होगी अभीरा पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा। जी हाँ, सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है का अपकमिंग ट्रैक होगा बहुत ही ज्यादा धमाकेदार। दरअसल यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है हाई वोल्टेज ड्रामा। किस तरह से यहाँ पर दादी सा ने अब दिया है अभीरा का साथ, और अभीरा का साथ जब दादी सा दे रही हैं तो घर में हो रही है सभी को तकलीफ। दरअसल अभीरा की हालत है बहुत ही ज्यादा खराब, अरमान अभीरा को संभालते हुए नजर आ रहा है। वहीं अभीरा अपने नानू से ये जानना चाहती है कि आखिरकार रूही बार बार उसे ब्लेम क्यों कर रही है इस बात के लिए कि उसकी मां ने उसकी माताश्री का खून किया था। वेल, जब तक कि कोई उसे कुछ बता पाए तब तक वहां पर रूही आ जाती है और यहाँ आप देखेंगे कि एक बार फिर से खूब सारा ड्रामा होते हुए नजर आएगा। लेकिन इसी ड्रामे के बीच जो बड़ा ट्विस्ट हमें देखने के लिए मिलेगा वो ये कि अब मनोज अभीरा के सामने हाथ जोड़ते हुए नजर आएगा, क्योंकि दादी सा अभीरा को अब अपनी फर्म का सबसे बड़ा केस देने वाली है, जिसके बाद मनोज को ये लगेगा कि अब उसकी अहमियत इस घर में कम हो रही है और इसी वजह से मनीषा भी अभीरा पर गुस्सा होते हुए नजर आएगी कि मैं तुम्हें इतना सपोर्ट करती हूँ, हमेशा से मैंने तुम्हें इतना प्यार किया, लेकिन तुम मेरे पति की ही जगह ले रही हो इस घर में। और इसी के साथ आप देखेंगे यहाँ पर कि अभीरा सभी को जवाब देना चाहेगी, अभीरा मनीषा और मनोज दोनों को समझाना चाहेगी कि ये वो सब कुछ नहीं कर रही है बल्कि ये दादी सा का फैसला है, लेकिन यहाँ पर दोनों ही उसकी बात नहीं सुनने वाले हैं। वेल, दादी सा जो आती है अभीरा के पास और उसे ये केस देकर कहती है कि उसे लड़ना होगा, उसे अपनी माँ के लिए लड़ना होगा और खुद को मजबूत दिखाना होगा। बस दादी सा की बात सुनकर अभीरा अभी केस लड़ने का फैसला लेने वाली है और आने वाला ट्रैक बहुत ही ज्यादा धमाकेदार होगा, क्योंकि अब दादी सा पहली बार अभीरा को आशीर्वाद देते हुए नजर आने वाली है। वेल, जिस तरह से दादी सा का बर्ताव बदल रहा है अभीरा के लिए, उससे सभी बहुत ज्यादा हैरान है और सबसे ज्यादा हैरान तो रूही और विद्या ही है, क्योंकि अभीरा और दादी सा कभी एक दूसरे से बात नहीं करती थी। दादी सा ने कभी भी अभीरा से सीधे मुंह बात नहीं की, लेकिन यहाँ पर अब दादी सा ही अभीरा को सपोर्ट करते हुए नजर आ रही हैं और ऐसे में दादी सा जिस तरह से झुकी जा रही हैं अभीरा की तरफ, वो अभीरा को एक के बाद एक सारे केसेस देते हुए नजर आएंगी और इसी वजह से मनोज और मनीषा दोनों को बेहद तकलीफ होने वाली है। अब यहाँ पर मनोज उसे यही कहेगा कि अभीरा तुम्हें जो करना हो तुम बाद में करना, लेकिन अभी इस घर में तुम मेरी अहमियत कम मत करो और तुम प्लीज ये सभी केस लेने से मना कर दो। वहीं मनीषा होगी गुस्सा अभीरा पर बहुत ही ज्यादा कि तुम मेरे पति की ही जगह इस घर में ले रही हो, जबकि मैंने हमेशा तुम्हें इस घर में जगह दिलवाने की कोशिश की, चाहे किसी ने भी तुम्हारा साथ नहीं दिया, लेकिन मैंने हमेशा तुम्हारा साथ दिया। अब देखना मजेदार होगा कि अभीरा उनको आखिरकार क्या जवाब देगी, क्या होगा अभीरा का फैसला। वेल, आपको क्या लगता है कि मनोज और मनीषा को ऐसा करना चाहिए? आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।